प्रिय विद्यार्थियों, सुप्रभात। आज हम हिंदी का पाठ दो, फ़सलों के त्यौहार पढ़ेंगे। फ़सलों संबंधित त्योहारों के बारे में इस पाठ में बताया गया है कि फ़सलों संबंधी त्यौहार कौन से प्रांत में, कौन से राज्य में, कौन से इलाके में कैसे मनाए जाते हैं और उन्हें क्या क्या नाम दिए गए हैं, इन संबंधी बताया गया है। तो आइए हम पाठ शुरू करते हैं। सारा दिन बोरसी के आगे बैठकर हाथ तापते हुए गुजर जाता है। कहाँ तो खिचड़ी के समय धूप में गर्माहट की शुरुआत होनी चाहिए। खिचड़ी मकर संक्रांति से लिया गया है। जो अनाज से बनने वाली खिचड़ी है वो नहीं है, यहाँ पे मकर संक्रांति से लिया गया है। और बोरसी वर्ड आया है वो अंगीठी के लिए यूज़ किया गया है। यहाँ हम सूरज के इंतज़ार में आस लगाए बैठे हैं। पूरे दस दिन हो गए सूरज लापता है। सूरज लापता है, लापता का अर्थ गायब है। आज सुबह तो रज़ाई से निकलने की हिम्मत नहीं हो रही थी, क्योंकि ठंड बहुत थी। सूरज को दस दिन हो गए हैं निकल नहीं रहा था, तो इसलिए रज़ाई से निकलने की हिम्मत नहीं हो रही थी। बाहर देखने से तो समय का अंदाज़ा बिल्कुल नहीं हो रहा, अंदाज़ा अनुमान, लेकिन घर में हो रही चहल पहल अब पता चल रही है। रह रहकर कानों में कभी चापाकल के चलने और पानी के गिरने की आवाज़ तो कभी-कभी किसी के हाक लगाने की आवाज़ आ रही थी। चापाकल होता है हैंड पंप के चलने की आवाज़ और पानी के गिरने की आवाज़। कभी-कभी किसी के हाक, हाक होता है आवाज़, किसी को जब हम किसी को आवाज़ लगाते हैं उसकी आवाज़ से जो आ रही थी। जा भाग के देख, केरा, केरा होता है केला, के पत्ता आइल की ना, आइल का अर्थ है आया। आज ई लोग के उठे के नहीं गए, ये लोग उठेंगे या नहीं। बोल जल्दी तैयार होकस, कि जल्दी तैयार हो जाओ, अब तो उठने में ही भलाई है। तो लेखिका ने सोचा अब तो उठने में ही भलाई है, अब तो हमें उठना ही पड़ेगा। नहा धोकर हम सभी एक कमरे में इकट्ठा हुए। दादा और चाचा ने क्या सफ़ेद चकाचक, चकाचक होता है चमचमाता, मांड लगी धोती, मांड होता है मावा लगी हुई, मावा लगी धोती और कुर्ता पहना हुआ है। खिचड़ी में ऐसन, ऐसन है ऐसी। यहाँ पे कुछ बच्चों बिहारी भाषा के शब्दों का प्रयोग किया हुआ है, बिहार से संबंधित है, बिहारी भाषा के शब्दों का प्रयोग किया गया है, जैसे ऐसन, ऐसन का अर्थ है ऐसी। ठाठ हम पहले कबो ना देखनी, सारा देह कनकना देता। तो उन्होंने क्या कहा कि हमने ऐसी ठंड पहले कभी नहीं देखी, कबो कभी नहीं देखी कि सारा देह, देह शरीर कनकना दे, कांपने लगे। पापा ने कहा शायद आज धोती में उन्हें ठंड कुछ ज़्यादा लग रही है। सामने मचिया पर खादी की सफ़ेद साड़ी पहने हुए दादी बैठी थी। मचिया होता है बेटा खटिया, जैसे हम कहते हैं एक चौरस आकार का कोई मतलब कि पीढ़ी वगैरह, चकोर वगैरह, उसे बोलते हैं खटिया, पलंग। आज दादी ने अपने बाल धोए हैं, झक सफ़ेद, बिल्कुल एकदम सफ़ेद। सेमल की रुई, सेमल है बेटा फूल, फूल से लिया गया है, फूल की रुई जैसे बिल्कुल सफ़ेद कलर का एक फूल होता है, सफ़ेद रंग का फूल है, उसकी रुई जैसे हल्के फुल्के बाल। एक तुलना की गई है, जो दादी के बाल हैं बिल्कुल हल्के फुल्के, कैसे हैं? रुई जैसे सफ़ेद हैं। गौर से देखने पर, गौर ध्यान से देखने पर भी एक काला बाल नज़र नहीं आता, बिल्कुल धुली धुली सी लग रही हैं दादी। उनके सामने केले के कुछ पत्ते कतार में रखे हैं। दादी के सामने क्या रखे हैं? कुछ पत्ते हैं जो केले के हैं और वो एक पंक्ति में रखे हुए हैं, लाइन में रख रखे हैं, जिस पर क्या रखा हुआ है? तिल है, मीठा है, चावल है आदि के छोटे छोटे ढेर पड़े हुए हैं। हमें बारी बारी से उन सभी चीज़ों को छूने और प्रणाम करने के लिए कहा गया है। जब सबने ऐसा कर लिया तो उन सभी चीज़ों को एक जगह इकट्ठा करके दान दे दिया गया। आज तो अप्पी दीदिया बुरी दीदिया दीदी बुरी फंसी, उन्हें ना तो चूड़ा दही ही पसंद है और ना ही खिचड़ी। यहाँ खिचड़ी से अर्थ है जो अनाज की बनती है, चावल और मूंग की खिचड़ी बनती है, यहाँ खिचड़ी से अर्थ ये है। पर आज तो फरमाइशी नाश्ता नहीं चलेगा। कहते आज तो जो अप्पी दीदी है ना बुरी तरह फंसी है, ना तो उसे चूड़ा दही पसंद है ना ही खिचड़ी, लेकिन अपनी जो आवश्यकता अनुसार, जो मांग के अनुसार खाना नहीं मिलेगा, वही खाना पड़ेगा, उन्हें दोनों ही चीज़ें खानी पड़ेगी। आज खिचड़ी जो है, खिचड़ी खाने के बाद सभी ने गया से आए तिल, गया है किसी विशेष स्थान से का नाम है, तिल, गुड़ और चीनी के तिलकुट को बड़े चाव से खाया। चाव होता है शौक से। तिलकुट क्या है विद्यार्थियों? तिल और गुड़ से जो बने विशेष पकवान है उसे तिलकुट बोलते हैं। खाते खाते मैं सोच रही थी कि कितनी अलग है ना यह खिचड़ी जो अभी हम मना रहे हैं। स्कूल में हम जो खिचड़ी मनाते थे उसकी अलग ही मस्ती हुआ करती थी। छुट्टी का दिन, नाव में बैठकर गंगा नदी की सैर और फिर किसी टापू पर बालू, बालू होता है रेत, में दौड़ते हुए पतंग उड़ाना या उड़ाने की कोशिश करना, कितना मज़ा आता था। इधर हम पतंग उड़ाते थे और वहीं थोड़ी दूरी पर गुरुजी, बिमला दीदा, आनंद जी, झिलमिट भैया सब मिलकर ईंट से बने चूल्हे पर बड़े बड़े कड़ाहों में खिचड़ी बनाते थे। हम भी बीच बीच में अपनी पतंगों को सुस्ताने का मौका देते हुए, सुस्ताना होता है आराम करना, का मौका देते हुए मटर और प्याज छीलने बैठ जाते। वैसी खिचड़ी फिर दोबारा खाने को नहीं मिली। वाकई ढंग कैसा भी हो, पर है ये खुशियों का त्यौहार। कि इसमें यहाँ पे लेखिका ने प्रिय विद्यार्थियों ये बताया है कि जब हम स्कूल में पढ़ते थे तब एक अलग प्रकार की खिचड़ी बनाते थे, लेकिन आज तक वैसी खिचड़ी कभी भी हमें दोबारा नहीं मिली है। चाहे ढंग कोई भी हो, लेकिन ये हमारे चेहरे पर मुस्कुराहट लाते हैं। कोई भी त्यौहार फसलों से संबंधित है, कोई भी त्यौहार हो, ये हमारे चेहरे पर खुशियाँ लाते हैं, खुशियाँ देते हैं हमें। जनवरी माह, माह होता है मास, महीना के मध्य बीच में भारत के लगभग सभी प्रांतों में फसलों से जुड़ा कोई ना कोई त्यौहार मनाया जाता है। जनवरी मास के बीच में भारत के लगभग सभी प्रांतों में कोई ना कोई त्यौहार फसलों से जो संबंधित हो मनाया जाता है। कोई फसलों के त्यौहार तैयार हो जाने पर खुशी बांटता है तो कुछ लोग इस उम्मीद में खुश होते हैं कि अब पाला कम होगा। पाला होता है ठंड, अब ठंड कम होगी। सूरज की गर्मी बढ़ने से खेतों में खड़ी फसल तेजी से बढ़ेगी। सभी प्रांतों और इलाकों का अपना रंग और अपना ढंग नज़र आता है। इस दिन सब लोग अच्छी पैदावार की, पैदावार होता है उपज की उम्मीद और फसलों के घर में आने की खुशी का इजहार करते हैं, खुशी मनाते हैं। उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश में मकर संक्रांति या तिल संक्रांति कहते हैं। असम में मकर संक्रांति को बिहू कहते हैं। केरल में ओणम कहते हैं। तमिलनाडु में पोंगल, पंजाब में लोहड़ी, झारखंड में सरहुल, जो कि बड़े जोश खरोश के साथ मनाया जाता है झारखंड में ये त्यौहार। गुजरात में पतंग का पर्व सभी खेती और फसलों से जुड़े त्यौहार है। इन्हें जनवरी से मध्य अप्रैल तक अलग अलग समय मनाया जाता है। बच्चों, आपने देखा ना कैसे सब प्रांतों में, अलग अलग प्रांतों, अलग अलग राज्यों, अलग अलग इलाकों में फसलों से संबंधित त्योहारों को क्या क्या नाम दिए गए हैं, उनको मनाने का ढंग भी आगे हम देखेंगे। झारखंड में सरहुल बड़े जोश खरोश, जोश खरोश होता है उत्साहपूर्वक के साथ मनाया जाता है। चार दिनों तक इसका जश्न चलता रहता है।
अलग अलग जनजातियाँ जनजातियाँ लोगों का जो समूह होता है, लोगों की जो जातियाँ होती हैं, इसे अलग अलग समय में मनाते हैं। संथाल लोग जो कि बिहार क्षेत्र से संबंधित है, संथाल लोग फरवरी मार्च में तो अरांव लोग इसे मार्च अप्रैल में मनाते हैं। आदिवासी आमतौर पर प्रकृति, नेचर की पूजा करते हैं। सरहुल के दिन विशेष रूप से साल के पेड़ की पूजा की जाती है। यही समय है जब साल के पेड़ों में फूल आने लगते हैं और मौसम बहुत ही खुशनुमा हो जाता है, बहुत ही अच्छा हो जाता है, हरियाली वाला हो जाता है। स्त्री पुरुष दोनों ही ढोल मंजीरे, मतलब स्त्री पुरुष दोनों बहुत ही खुश होते हैं और ढोल मंजीरे लेकर लेकर रात भर नाचते गाते हैं। वो ढोल मंजीरे लेकर रात भर नाचते गाते हैं। चारों ओर फैली हुई छोटी छोटी घाटियाँ, लंबे लंबे साल के वृक्ष, बच्चे जो साल के वृक्ष होते हैं उसका आकार बहुत लंबा होता है। वृक्षों का जंगल और वहीं आसपास बसे छोटे छोटे गांव। अब बताया गया है कि जो गांव है वो कैसे लिपे पुते होते हैं। गांव लिप लिपे पुते करीने, करीने होता है तरीके से, बुहार, बुहार होता है झाड़ पोंछ या फिर हम साफ भी कह सकते हैं। और सजाए गए अपने घरों के सामने लोग एक पंक्ति में, पंक्ति होता है कतार में, लाइन में, रो में, कमर में बाहें डालकर नृत्य करते हैं, नाच करते हैं। अगले दिन वे नृत्य करते हुए घर घर जाते हैं और फूलों के पौधे लगाते हैं। घर घर से चंदा मांगने की भी प्रथा है। प्रथा है, परंपरा है, रीति है, रिवाज है, जिससे हम ये कह सकते हैं। पर चंदे में मालूम है क्या मांगते हैं? क्या पता है बच्चों चंदे में क्या मांगते हैं? हमने तो अक्सर ऐसा ही सुना है कि चंदे में पैसे मांगते हैं, लेकिन नहीं, यहाँ पे कुछ अंदाज अलग ही है। वो लोग चंदे में क्या मांगते हैं? मुर्गा, चावल और मिश्री। फिर चलता है खाने पीने और खेलों का दौर। तीसरे दिन दौर होता है समय। तीसरे दिन जाकर पूजा होती है, जिसके बाद लोग अपने कानों में सरई का फूल पहनते हैं। एक फूल का नाम है सरई, जिसे वो लोग कानों में पहनते हैं। इसी दिन से वसंत ऋतु की शुरुआत मानी जाती है। धान की भी पूजा होती है, जिससे चावल निकलता है, उसे धान कहते हैं। पूजा किया हुआ आशीर्वादी धान अगली फसल में बोया जाता है। क्यों बोया जाता है? क्योंकि उसे शुभ माना जाता है। तमिलनाडु में मकर संक्रांति या फसलों से जुड़ा त्योहार पोंगल के रूप में मनाया जाता है। बच्चों, अब आपको पता चला तमिल।